तो दोस्तों, आज मैं आप सभी के लिए पाँच मिनट में बनने वाली recipe लेके आई हूँ, जिसे आप चलते फिरते बना सकते हो छोटी मोटी भूख में बनाकर खा सकते हो। तो दोस्तों, recipe आपको बहुत अच्छी लगने वाली है। मैं हूँ राधा और radha ji ikitchen में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत करती हूँ। अच्छी लगे वीडियो तो वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करके प्लीज़ सपोर्ट करना बिल्कुल ना भूलें। दोस्तों, इस चटपटे नाश्ते को बनाने के लिए एक कप हमें सूजी चाहिए, बारीक वाली, मोटी वाली, कोई सी भी सूजी ले लें और थोड़ा छान लें और एक बाउल में ट्रांसफ़र कर लें। अब आपको यहाँ पर टू थर्ड कप दही लेना है। दही जो लें, ज़्यादा खट्टा ना लें, हल्का खट्टा ही लें। साथ में ही आधा कप के लगभग आपको यहाँ पर बूंदी ले लेना है। तो मैंने मसाले वाली बूंदी ली है, आप नॉर्मल प्लेन बूंदी आती है वो भी ले सकते हो, मसाले वाली लोगे तो और भी चटपटा नाश्ता बनकर तैयार होगा। तो सभी चीज़ों को अच्छे से फ़िलहाल हम मिक्स करेंगे। तो पानी नहीं डालें, पहले उसको वैसे ही मिक्स करें और उसके बाद आप एक कप पानी डाल के अच्छे से इसको यहाँ पर मिक्स कर लें। तो एकदम गाढ़ा बेटर आपका सूजी का और बूंदी का यहाँ पर बनकर तैयार हो जाएगा। कुछ इस तरीके से आप देख सकते हो। तो थोड़ी देर के लिए इसको अभी हम यहाँ रेस्ट पे रखेंगे, जिससे सूजी जो है अच्छे से फूल जाएगी। तो ज़्यादा देर नहीं, ओनली पाँच मिनट के लिए ढककर रख देते हैं। अब इसको हम यहाँ ओपन करके देख रहे हैं, सूजी हमारी बहुत अच्छे से फूल चुकी है और नाश्ता बिल्कुल बनने लायक तैयार हो चुका है। ज़्यादा देर इसमें लगती ही नहीं है, बस सूजी को रेस्ट पे रखना होता है ओनली पाँच मिनट के लिए, इतना ही समय लगता है। और अब आपको यहाँ एक प्याज को बारीक कट करके ऐड कर देना है। साथ में एक टमाटर लें, उसको भी बारीक कट करके ऐड करें, दो तीन हरी मिर्च। टमाटर के फ्रेंड्स बीज को निकाल दें, उसके बाद ही ऐड करें, क्योंकि नाश्ता हमें ज़्यादा खट्टा नहीं बनाना है, हमने इसमें दही भी डाला है ना, इसीलिए। दो उबले हुए आलू लें और उनको ग्रेटर से ग्रेट करके ऐड करें। इससे नाश्ता हमारा बहुत ही चटपटा बनकर तैयार होता है। तो रेड चिली फ्लेक्स और आपको टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक डाल देना है। और आलू को डालने से नाश्ता जो है बहुत ही डिफरेंट लेवल का टेस्ट हो जाता है, जो कि खाने में बहुत अच्छा लगता है। अब आप इसमें हरे धनिए को डालें और अच्छे से मिक्स कर लें। उस टाइम पर मैं भूल गई थी तो अब मिक्स कर देती हूँ। तो बेटर देखा फ्रेंड्स, अभी हमारा काफ़ी ज़्यादा गाढ़ा है, तो इसकी कंसिस्टेंसी को थोड़ा हमें एडजस्ट करना होगा, क्योंकि इतना गाढ़ा हमें बेटर नहीं चाहिए। तो आधा कप के लगभग पानी इसमें और डाल देंगे तो एकदम बढ़िया हमारा यहाँ बेटर बन जाएगा recipe बनाने के लिए। तो आधा कप पानी डाल दिया मैंने। अब इसको अच्छे से मैं यहाँ मिक्स कर लेती हूँ। तो कुछ इस तरीके से आपको इसका बेटर बनाना है फ्रेंड्स। कंसिस्टेंसी को ध्यान से देख लें, ज़्यादा पतला नहीं करना होता है हमें इसके घोल को, और ना ही ज़्यादा गाढ़ा करना होता है, बस इस तरीके से करना होता है। ठीक है फ्रेंड्स, गैस ऑन करके अब मैंने यहाँ तवा रख दिया है और अभी फ़िलहाल गैस की फ्लेम फुल कर दी है और हल्का सा ऑयल ग्रीस कर दिया है। तवा गर्म हो जाए जब गैस की फ्लेम स्लो कर दें और जो हमारा घोल है उसको एक चम्मच को इस पर डालें और अच्छे से गोल गोल फैलाते चले जाएं। और हाँ, थोड़ा इसको मोटा ही करें, जिससे बहुत अच्छा खाने में लगता है। आपने सूजी के चीले बनाए होंगे, कई बार खाए होंगे, बट एक बार बूंदी डालकर इस तरीके से इस नाश्ते को बनाकर खाना फ्रेंड्स बहुत अच्छा टेस्ट आता है। और बिल्कुल भी बूंदी ऐसा नहीं है कि घुली सी हो जाती हो, बहुत अच्छी लगती है। तो एक बार ज़रूर ट्राई करें। आप इसको यहाँ थोड़ा मैंने गोल गोल कर दिया क्योंकि वीडियो में अच्छा लगना चाहिए ना, बाकी घर पे खाने के लिए बनाओ ना तो बिल्कुल ही ताम झाम करने की ज़रूरत नहीं है। शेप कैसा भी हो टेस्ट तो लाजवाब होगा। हल्का सा ऑयल लगाएं और इसको पलट दें।
तो करीब डेढ़ दो मिनट लगभग टाइम लगता है, क्योंकि इसको हम स्लो गैस पे सेकेंगे, हल्का मोटा है ना तो सूजी को पूरी तरीके से हमको पकाना भी होता है। और हाँ फ्रेंड्स, नमक थोड़ा ध्यान में रखते हुए डालें, क्योंकि बूंदी में भी नमक आता है। तो दोनों साइड इसको हल्के हल्के हाथों से प्रेस करें और अच्छे से सेकें, जिससे ये कुरकुरा हो जाएगा ऊपर से और अंदर से एकदम सॉफ्ट, खाने में बहुत ही मज़ेदार लगता है फ्रेंड्स। तो एक प्लेट में मैं यहाँ निकाल लेती हूँ और एक बार और आपके लिए बता देती हूँ फ्रेंड्स, बहुत आसान है इसको बनाना। एक आपको बूंदी का घोल ही बनाना होता है सूजी में और इस तरीके से फिर उसका नाश्ता बना लेना होता है, जो कि खाने में बहुत अच्छा लगता है, बच्चे बड़े सभी को पसंद आता है। तो एक बार आप इसको ज़रूर ट्राई करें, मैं पर्सनली बोलना चाहूँगी। और हाँ फ्रेंड्स, आपको मेरी आज की recipe अच्छी लग रही हो ना, तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर देना और चैनल को सब्सक्राइब करके प्लीज़ सपोर्ट करना तो बिल्कुल ही ना भूलें। आप सभी सपोर्ट करें, आप सभी सपोर्ट करोगे तो मुझे बहुत अच्छा लगता है फ्रेंड्स। कमेंट करके भी बताया करें आपको recipe कितनी पसंद आती है। तो इसको भी हमने दोनों साइड ऑयल लगाते हुए सीखा है। बहुत ही कम ऑयल में ये नाश्ता बनकर भी तैयार होता है। एक चम्मच ऑयल लगता है दोनों साइड से सेकने में हल्का सा। दोनों दो पीस मैंने आपको यहाँ बता के तैयार कर दिए। अब आप यहाँ सभी पीस को इसी तरीके से बनाकर तैयार कर लें। और हाँ फ्रेंड, टेस्टी नाश्ता बन चुका है। तो टमाटो केचप, हरी मिर्च की चटनी किसी के भी साथ आप इसको एंजॉय कर सकते हो। यदि recipe अच्छी लगी फ्रेंड तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करके सपोर्ट करना बिल्कुल ना भूलें। जल्दी मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, जब तक के लिए बाय।